Hi guys, welcome back. I am Vivek Singhal from trading with Vivek dot com और आज मैं आपको बताने वाला हूं अपनी one of the best strategy जो बहुत सिंपल है और इसको यूज करना हम में से किसी के लिए भी उतना ही आसान है जितना टू की टेबल लर्न करना या थ्री की टेबल लर्न करना। तो इसमें क्या क्या एक्शंस होंगे, ये एक swing trading strategy है। इसमें मैं आपको सारे स्टेप्स बताऊंगा कि कौन सी कंपनी पर अप्लाई होगा, कब हमें बाय करना है, कब हमें सेल करना है और एक स्टॉक में हमें कितने परसेंट पैसा लगाना है। तो यहाँ पर सारी चीजें ध्यान से समझेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं ये कौन सी कंपनीज के ऊपर अप्लाई होगा। मैंने एक लिस्ट ऑलरेडी बनाई हुई है V forty companies and V forty next companies की। आप इसको we forty विवेक करके अगर सर्च करोगे तो ये लिस्ट निकल कर आ जाएगी। अपडेटेड स्टॉक्स की ये लिस्ट है V forty and V forty next. तो यहां पर मैंने इसमें ये नेक्स्ट लिस्ट भी है, list of great stocks V forty and V forty next. इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने इस लिस्ट के इन ये सारी कंपनीज डाली हुई है। ये टोटल मिलाकर अस्सी कंपनीज हैं। We forty में चालीस कंपनीज हैं, we forty next में चालीस कंपनीज हैं। तो ये इन forty and forty eighty companies के ऊपर ये स्ट्रेटजी अप्लाई होगी। तो नंबर ऑफ स्टॉक्स कितने हो गए हमारे पास, टोटल अस्सी स्टॉक्स हो गए। इन स्टॉक्स के ऊपर ही सिर्फ इसको अप्लाई करना है, बाकी स्टॉक्स के ऊपर इनको अप्लाई नहीं करना है। बड़ा सिंपल सा रीजन है क्योंकि ये अस्सी स्टॉक्स हैंड पिक्ड स्टॉक्स हैं। ऑलमोस्ट ऑल the stocks अपने सेक्टर में मार्केट लीडर हैं, बहुत लंबे टाइम से बिजनेस में है और आगे इन कंपनीज का फ्यूचर प्रोस्पेक्ट ग्रेट है। तो यहां पर इन अस्सी स्टॉक्स पर काम करना है। अब बात आती है बाय कब करना है। यहां पर बाय करने का बड़ा सिंपल सा तरीका है। हमने बाय करना है जब ये स्टॉक्स, इनमें से कोई भी स्टॉक्स बावन वीक लो पर चल रहा होगा, यानी कि पिछले एक साल में आज की डेट में सबसे लोएस्ट लेवल पर होगा। अब इस चीज को चेक करना कि बावन वीक लो पर कौन सा स्टॉक है कौन सा नहीं है, कितना मुश्किल है कितना आसान है, मैं ये बता देता हूं आपको। सबसे पहले हमने क्या करना है, ये लिस्ट बना लेनी है। यहां पर वॉच लिस्ट क्रिएट करने ले, कर लेनी है V forty and V forty next के नाम से। तो हमारे लिए ये काम आसान हो जाएगा। जैसे we forty में ये सारे फोर्टी स्टॉक्स हैं। ये वॉच लिस्ट यहां पर बनाने का क्या तरीका है, इसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा जो आपको एक दो दिन में बहुत जल्दी मिल जाएगी। तो उसके लिए अब हमने करना क्या है कि कौन सा स्टॉक यहां पर बावन वीक लो पर अवेलेबल है। इसके लिए नीचे यहां पर आप ध्यान से देखोगे तो वन ईयर लिखा हुआ है। हम वन ईयर के ऊपर यहां क्लिक करेंगे तो ये जितना पीरियड है ये पूरे वन ईयर का पीरियड यहां पर अवेलेबल हो जाएगा। यहां ऊपर जब हम चेक करते हैं तो यहां वन डे का मतलब होता है वन डे की वन कैंडल, यानी कि वन कैंडल वन डे की मूवमेंट को यहां पर शो करता है। नीचे जो ये पीरियड लिखा होता है, अगर हम वन डे क्लिक करते हैं तो यानी कि ये एक दिन की पूरी मूवमेंट है। यहां अगर आप नीचे डेट देखोगे this is seventeen Feb और ये एंड हुआ सेवनटीन फेब। हम फाइव डे करते हैं तो ये सिर्फ फाइव डेज की मूवमेंट है, इलेवन फेब से लेकर सेवनटीन फेब तक। और यहां पर हम वन ईयर करते हैं तो ये वन ईयर की पूरी मूवमेंट आती है। वन डे की वन कैंडल होती है ऐसे में ऊपर आप देखोगे और नीचे ये वन ईयर हमारा आ जाता है। तो ये वन ईयर की मूवमेंट है। अब हमने क्या करना है, नीचे जो डाउन एरो होता है हमारा उससे नीचे चलते चले जाएंगे तो यहाँ पर आप देखोगे वो नीचे का अपने आप आ जाता है, फिर उससे नीचे अपने आप आ जाता है। मैं हाइड इसलिए कर रहा हूं जिससे पूरा चार्ट यहाँ पर अवेलेबल हो जाए। अब हमने नेक्स्ट करते जाना, हमें पता चलता चला जाएगा कि कौन कौन से स्टॉक्स यहाँ पर बावन वीक लो पर अवेलेबल हैं। We forty list में हम यहाँ पर देख रहे हैं, तो जैसे आपने देखा Akzo Nobel India बावन वीक लो पर अवेलेबल है, अब तक का सबसे नीचे का प्राइस था। एशियन पेंट्स नहीं है, ये भी नहीं है, हम नीचे आते जाएंगे और ये बहुत आसान है डेली बेसिस पर एक बार गो थ्रू करना। ये नहीं है, थोड़ा सा ऊपर है, ये है। यहाँ पर Colgate Palmolive is available at fifty two week low, such a great company, last पिछले एक साल के लो पर है। इसका मतलब क्या है, यहाँ ये चीज क्यों काम करती है, क्योंकि आ, पिछले एक साल में जितने भी लोगों ने इस स्टॉक को परचेज किया है, चाहे वो ऑपरेटर है, चाहे एफ I I है, चाहे डी I है, चाहे यहाँ पर एच एन आई है, चाहे यहाँ पर कोई भी है, ट्रेडर है, इन्वेस्टर है, सभी लोग लॉस में हैं जिसने ये परचेज किया है। तो यहाँ पर जब एक बहुत लंबे टाइम तक ग्रेट कंपनीज लॉस पर चलती रहती हैं तो उनको भी पैसा कमाना होता है, इसलिए यहाँ पर ये चीजें ऊपर आना शुरू हो जाती हैं और ये एक अच्छा टाइम होता है इन कंपनीज को परचेज करने का। पहला स्टॉक था एक्सो नोबल इंडिया, सेकंड हमारा यहाँ पर निकल कर आया कोलगेट पामोलिव, उसके बाद में डाबर नहीं है, यहाँ पर Gillette is also available at fifty two week low. यहाँ पर आप देखोगे सबसे लोएस्ट लेवल पर है, बड़ा आसान है, जो ये राइट वाला सेक्शन है ये सबसे लो पर अवेलेबल है, यानी कि फिफ्टी टू वीक लो पर अवेलेबल है। यहां पर हमने एक साल का पूरा ये चार्ट ओपन किया हुआ है। उसके बाद हम नेक्स्ट करते हैं, ग्लैक्सो नहीं है, गोल्ड बीज नहीं है, हेवल्स भी नहीं है, H C L, H D F C limited was available at fifty two week low. यहां पर ये जो कैंडल थी ये फिफ्टी टू वीक लो पर थी। कैसे हम देखेंगे, जो लोएस्ट लेवल था इससे पहले हमारा वो ये लेवल था। अब ये लेवल यानी कि जैसे ही इसके नीचे आया फिफ्टी टू वीक लो पर अवेलेबल हुई। अब यहां से ऊपर गई है, सिर्फ टू परसेंट ऊपर गया, ज्यादा ऊपर नहीं गया, यानी कि अभी ये फिफ्टी टू वीक लो पर ही आप इसको कंसीडर कर सकते हो। H D F C A M C fifty two week low पर अवेलेबल है, H D F C bank नहीं है, ऊपर है। H D F C life is also available at fifty two week low. तो यहां पर अगर आप देखोगे ये किस तरह का टाइम चल रहा है जहां पर H D F C A M C, H D F C life, H D F C limited तीनों ही स्टॉक्स जो H D F C group के टोटल चार स्टॉक्स हैं, फोर स्टॉक्स हैं, तीन उनमें से फिफ्टी टू वीक लो पर अवेलेबल हैं। ये टाइम थोड़ा सा ऐसा ही है जब निफ्टी को देखकर लगता है मार्केट बहुत ज्यादा नीचे नहीं गई, लेकिन ओवरऑल मार्केट बहुत ज्यादा डाउन है। Great companies are available at fifty two week low price. Colgate Palmolive भी उनमें से एक था, एक्सो नोबल इंडिया भी उनमें से एक था। अभी उसके बाद हिंदुस्तान यूनिलीवर नहीं है, आई सी आई सी आई बैंक नहीं है, I C I C I Lombard general insurance is also available at fifty two week low, यानी कि बावन हफ्ते के निचले स्तर पर ये चल रहा है। ये एक अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी होती है। और यहां पर हम और नीचे आते हैं, नीचे आते हुए मैरिको भी नहीं है। This Nippon asset management यानी कि NAM India is also available at fifty two week low, ये भी नीचे के प्राइस पर है, ये भी बाइंग अपॉर्चुनिटी है। उसके बाद में हम फाइजर, फाइजर भी यहाँ पर फिफ्टी टू वीक लो पर है। एंड हम नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट चलते हुए Sanofi is also available at fifty two week low। तो ये अच्छे स्टॉक्स बावन हफ्ते के लो पर अवेलेबल हैं, ये uh, अच्छी अपॉर्चुनिटी है। Again Whirlpool is also available at fifty two week low। तो यहाँ पर we forty list हमारी पूरी हो गई। एक बार हम क्विकली यहाँ पर we forty next को भी एक बार सर्च कर लेते हैं और we forty next में भी देखते हैं कि शायद कुछ स्टॉक्स हमारे पास सेम लेवल पर अवेलेबल होंगे। अब जैसे ये पर्टिकुलर केस है three M India, three M India में अभी यहां अवेलेबल है, लेकिन बावन वीक लो क्या था, बावन वीक लो हमारा ये लेवल था two zero eight seven one. लेकिन यहां एक बात ध्यान से समझना, जैसे ही नेक्स्ट टू थ्री डेज हमारे हो जाएंगे तो ये बावन वीक लो पर ऑटोमेटिकली आ जाएगा और हम बावन वीक लो इसको कंसीडर कर पाएंगे। तो इस तरह का ध्यान रखना कि कितने और दिन बचे हैं कि ये स्टॉक बावन वीक लो में आने वाला है, अगर ये यहां से इमीडिएटली ऊपर नहीं गया तो इस चीज को ध्यान में रखने की जरूरत है। लेकिन अभी बावन वीक लो पर ये अवेलेबल नहीं है। लेकिन यहां पर एस्ट्राजेनेका फार्मा हमारी इस कंडीशन को मीट करता है, लो पर अवेलेबल है। Bayer Crop Science fifty two week low पर अवेलेबल है। उसके बाद हम नीचे आते हैं और नीचे जाते हैं, नीचे जाते हुए हम देखते हैं और नीचे आते हैं, नहीं, नो नो, ये हाँ यस, जेसीएचएसी यानी कि Johnson Hitachi Control A C Limited, air conditioners limited, ये बावन वीक लो पर अवेलेबल है। Kansai Nerolac is also available at fifty two week low. Great companies यहाँ पर uh, पिट चुकी हैं बहुत नीचे। ये एक तरह से अच्छी कंपनीज में सेल लगी हुई है कि आओ और खरीद लो। M C X is also one of the great company, तो ये भी बावन वीक लो पर अवेलेबल है। यहाँ पर we forty next में भी हमें काफी कंपनीज मिल गई जो बावन वीक लो पर अवेलेबल हैं। हम और नीचे जाते हैं, देखते हैं शायद एक दो कंपनीज और हमें मिल जाएं। Tasty Bite is available at fifty two week low. और उसके बाद में यहाँ पर Ujjivan Financial Services and Ujjivan Small Finance Bank both are available fifty two week low and V V Guard also available at fifty two week low. तो ये अपने सेक्टर की अच्छी कंपनीज हैं। ये पूरा हो गया। तो ये अस्सी कंपनीज में इतनी सारी कंपनीज हैं, ऑलमोस्ट पंद्रह कंपनीज के आसपास हमें मिल गई जो बावन वीक लो पर अवेलेबल है। अब ये हमारा पॉइंट हो, हमारे दो चीजें क्लियर हो गई कि कौन सी लिस्ट है जिसमें हमने इस स्ट्रेटजी को अप्लाई करना है। वो लिस्ट है V forty stocks and V forty next stocks. मैंने आपको बता दिया है कि यूट्यूब पर जाकर आप देख सकते हैं कि कौन सी एक लिस्ट है, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपको मिल जाएगा। अदरवाइज मैं इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसकी पूरी लिस्ट यहां पर डाल दूंगा, इसका एक लिंक डाल दूंगा, वो आपको मिल जाएगा। उसके बाद में अब ये बात आ गई खरीदना कब है, हमने ये भी चेक कर लिया, जब ये बावन वीक लो पर आ जाए तब हमने इसको खरीदना है। अब बेचना कब है ये बात देखते हैं। बेचने के लिए एक सबसे सिंपल तरीका है और सबसे कारगर तरीका है, वो है ऑल टाइम हाई। हम इसको खरीदेंगे बावन वीक लो पर, लेकिन बेचेंगे नहीं बावन वीक हाई पर, हम इसको बेचेंगे लाइफ टाइम हाई पर। जैसे यहां पर थ्री एम इंडिया तो अभी नहीं है, जैसे एस्ट्राजेनेका है, एस्ट्राजेनेका में हमने यहाँ पर इसको परचेज करते हैं क्योंकि ये बावन वीक लो है। अब इसका लाइफ टाइम हाई क्या है? लाइफ टाइम हाई है हमारा, अगर हम देखें this is the life time high और ये है four thousand nine hundred seventy five. और अगर हम इसको करंट प्राइस पर परचेज करते हैं four thousand nine hundred seventy five तक लेकर जाते हैं तो ये हमारा पोटेंशियल गेन आता है ऑलमोस्ट एटी फोर परसेंट। अब इसको आने में अगर टू इयर्स भी लग गए तो भी हमारा फोर्टी परसेंट का सी ए जी आर ऑलमोस्ट निकल जाता है। तो ये इतना आसान सा तरीका है, सिंगल ट्रेड टू इयर्स के लिए लेके बैठ जाओ, हमारा फोर्टी परसेंट का जो यहाँ पर ऑब्जेक्टिव है सी ए जी आर कमाने का वो हमारा मीट हो जाता है। तो यहाँ पर सेलिंग पॉइंट है लाइफ टाइम हाई। अब बात आती है कि एक स्टॉक में कितने परसेंट पैसा लगाना है। मेरे हिसाब से हमें कभी भी किसी भी सिचुएशन में एक स्टॉक में फाइव परसेंट से ज्यादा पैसा नहीं लगाना चाहिए। तो यहां भी हम फाइव परसेंट पैसा लगाएंगे। हमारी चार कंडीशंस हो गई। नंबर वन, कौन सी स्टॉक्स की लिस्ट है? V forty stocks, V forty next stock. कब परचेज करना है? जब वो फिफ्टी टू वीक लो पर आ जाए। नंबर थ्री, कब सेल करना है? ऑल टाइम हाई पर जब स्टॉक ट्रेड करने लगे तब हमें सेल करना है। एक स्टॉक में कितने परसेंट पैसा लगाना है? फोर परसेंट पैसा हमने, सॉरी फाइव परसेंट पैसा हमने एक स्टॉक में मैक्सिमम लगाना है। अगर अपॉर्चुनिटी हमारे पास ज्यादा है, पैसे कम है, तो उनको बांट कर लगा दो, टू टू परसेंट करके भी लगा सकते हैं, थ्री परसेंट करके भी लगा सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम फाइव परसेंट हमने पैसा लगाना है। अब इस स्ट्रेटजी को क्या करना क्या आपने, एक तो अप्लाई करना है अपनी समझ के हिसाब से देखकर और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना है, क्योंकि अकेले रिच बनने में कुछ रखा नहीं है। मैं भी आपके साथ शेयर कर रहा हूं ना, तो आप भी आगे शेयर करो, फॉरवर्ड करो, लोगों को बोलो, अपने फ्रेंड्स को बोलो कि सब्सक्राइब करें, जिससे वो डेली बेसिस पर वीडियो यहां पर देख सकें। और आपको तो सब्सक्राइब करना ही है क्योंकि डेली सेवन ओ क्लॉक एक न्यू वीडियो लेकर मैं आता हूं, जिससे हम सब मिलकर अपने ट्रेडिंग एंड इन्वेस्टिंग स्किल्स को शार्प कर सकें। यहां पर सीखते रहने की जरूरत है, सीखते रहिए, लगातार नोट्स बनाते रहिए। इन चीजों को अप्लाई करना आसान हो जाता है जब हम वीडियोस को दोबारा देखते हैं, नोट्स बनाते हैं और उनको अपनी अपने बेसिस पर अपने एंड पर बैक टेस्ट करते हैं और वापस से जब बैक टेस्ट करके वो चीजें सही निकलती हैं तो हमारा यहाँ पर कॉन्फिडेंस बढ़ता है। उस कॉन्फिडेंस के चलते ही हम मार्केट में गिरावट के टाइम पर अपनी होल्डिंग को बनाए रखते हैं, क्योंकि हमें पता है कि इस तरह का पहले भी हुआ है, आगे भी होता रहेगा। तो यहाँ पर आप मजे करते रहिए। Thank you so much. कल फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक मजे करो यार। Thank you so much, have a nice day.